जीते जी कोई सुध न ली, बोल न बोले बात न की, बाद मृत्यु के शोक कर रहे, पितृ मुक्ति का मना रहे श्राद्ध, हलवा पूरी नुक्ती चीनी और मिठाई पंडित दी, स्वर्ग सिधारे पूर्वज जी में पकवानों का स्वाद। कहे सुनो भाई साधो, कितना भी अब भोग लगा दो, मिटे न मन का अवसाद। अर्थात है, जीते जी माँ बाप के साथ अच्छे ढंग से बात नहीं की, उनको हॉस्पिटल नहीं लेके गए, उनकी सुध नहीं ली, लेकिन मरणोपरांत करने चले हैं श्राद्ध और हलवा पूरी बनाकर लोगों के सामने कर रहे हैं ढोंग। ये सब बंद करिए और जीते जी अपने माँ बाप को, अपने परिवार के सदस्यों के साथ पूरे प्यार मोहब्बत से रहिए। कल क्या पता हो न हो। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ Suresh Shrimali और आप देख रहे हैं 19 सितंबर सोमवार मातृ नवमी aaj ka rashifal. प्रिय साथियों, आज के दिन मैं मुंबई में हूँ और कल यानी 20 से लेकर 27 सितंबर तक लंदन, लेस्टर, बर्मिंघम यानी यूके की यात्रा पर रहूँगा। 1 अक्टूबर को लौटकर दिल्ली, 2 अक्टूबर लखनऊ रहूँगा, 7 अक्टूबर मुंबई, 8 अक्टूबर नागपुर और 9 अक्टूबर को पुणे में रहूँगा। 15 अक्टूबर सूरत बड़ौदा रहूँगा, 16 अक्टूबर को अहमदाबाद और 17 अक्टूबर को दिल्ली रहूँगा। आप चाहें तो यहाँ पर मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं, अन्यथा आप टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। मेरे प्रिय साथियों, आज सबसे पहले गुरु मंत्र हम बात करेंगे सौभाग्य और ऐश्वर्य को बनाए रखने के लिए विशेष उपाय। छह राशि के बाद श्राद्ध पक्ष बात करेंगे किन संकेतों से हमें पता लगता है कि हम पर पितरों की कृपा अब बन रही है। कार्यक्रम के अंत में एस्ट्रो ज्ञान, लेकिन शुरुआत गुरु मंत्र से। सौभाग्य और ऐश्वर्य को बनाए रखने के लिए आज के दिन मेरे प्रिय साथियों, सुबह स्नान आदि कार्यों से निवृत्त होकर आपको घर के दक्षिण दिशा में एक बाजोट पर हरा वस्त्र बिछाकर अपने पूर्वजों की तस्वीर रखिए, फोटो रखिए, दीपक उनके सामने आटे का दीपक प्रज्वलित कर तिल के तेल से दीपक को प्रज्वलित करना है और धूप और दीप करना है। पुष्प तुलसी दल अर्पित करें, भोग में खीर जरूर और साथ में लौंग और इलायची चढ़ाएँ। अब भगवत गीता के नौवें अध्याय का पाठ करें। किसी योग्य ब्राह्मण को खीर, हरे फल, वस्त्र और दक्षिणा देकर आशीर्वाद दीजिए। इसी से आज का दिन पुण्यशाली बन जाएगा। चंद सेकंड आप लोगों को लूँगा आज की कुंडली और आज के पंचांग में। मेरे प्रिय साथियों, आज शाम को सात बजकर एक मिनट तक नवमी तिथि, यानी पूरे दिन मात्र नवमी है और बाद में दशमी तिथि रहेगी। आज ही शाम को छह बजकर नौ मिनट तक आर्द्रा नक्षत्र और फिर पुनर्वसु नक्षत्र रहेगा। ग्रहों से बनने वाले वाशी योग, आनंद आदि योग, अनफा योग का साथ तो मिल ही रहा है और बुधादित्य योग भी कल से शुरू हो चुका है। अगर आपकी राशि मिथुन, कन्या, धनु और मीन है तो हंस योग और भद्र योग का लाभ मिलेगा। मेष, कर, तुला और मकर अगर आपकी राशि है तो शश योग का लाभ मिलेगा। आज चंद्रमा मिथुन राशि में रहेंगे और आज के दिन अगर आप किसी शुभ या मांगलिक कार्यों के लिए शुभ समय की तलाश में तो वो आपको आज भी दो बार मिलेंगे। सुबह सवा दस से सवा ग्यारह शुभ का चौगड़िया और दोपहर को चार से छह बजे तक लाभ और अमृत का चौगड़िया। कोशिश करिएगा सुबह साढ़े सात से सुबह नौ बजे तक राहु काल के समय शुभ और मांगलिक कार्य न किए जाए।
सौभाग्य स्वयं आपके द्वार आए और आप उसका स्वागत ना करें तो आपसे अधिक अभागा कौन होगा। अगर उसका स्वागत किया जाए तो सुख, संपत्ति, यश, कीर्ति, वंश वृद्धि के साथ परिवार में खुशियों का अपार भंडार भरने से कोई नहीं रोक सकता। जी हाँ, पितृपक्ष यानी श्राद्ध का समय वही समय है जब हमारे पूर्वज पितृगण हमारे द्वार तक आते हैं। 10 सितंबर से 25 सितंबर तक श्राद्ध पक्ष के दौरान आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र एक दिन के लिए आपके पूर्वज पितृगणों के लिए आपका नाम, गोत्र का संकल्प लेकर पूर्ण विधि विधान से तर्पण किया जाएगा, जिससे पितरों की शांति के साथ साथ कुंडली में बनने वाले पितृदोष, काल सर्प दोष एवं तंत्र बाधा जैसी परेशानियों से शीघ्र ही राहत मिलेगी। तो शीघ्र ही समय रहते अपना रजिस्ट्रेशन दिए गए नंबर पर करवाएं। Zero two nine one two seven nine nine zero double zero, two four three two six two five, two six four double six two five, nine three one four seven two eight one six five, nine eight two nine zero two double six two five, nine three one four seven four nine two double two.
आइए राशिफल की शुरुआत हमेशा की तरह मेष राशि से करते हैं। साहस, करेज और एंथुजियाज्म डेवलप होगा। कुछ अलग कर गुजरने की तमन्ना रहेगी। रिसर्च वर्क करके उत्साह के साथ दिन की शुरुआत करिए। संतान की तरफ थोड़ा ध्यान दीजिए। आप थोड़ा सा अगर विशेष ध्यान दोगे तो वो आपके अपने बन जाएंगे। दिन परिवार के साथ अच्छा गुजरेगा। कहीं भोजन करने का, श्राद्ध में जाने का, बुलाने का मन में ख्याल आएगा। अपनी मन की बात जरूर शेयर करें लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ। आज अच्छी खरीदारी और भविष्य को लेकर किसी अच्छी रूपरेखा बनाने का मौका मिलेगा। बिजनेस में बिजनेस पार्टनर के साथ ट्रैवल करने का और नई योजना आने वाले फेस्टिवल सीजन के लिए कुछ अच्छे इन्वेस्टमेंट की योजना बन सकती है। वर्किंग जो लोग महिलाएं हैं वो घर और परिवार को और साथ में अपने प्रोफेशनल लाइफ में थोड़ा तनावग्रस्त रहेगी, मैस हो जाएगा। इससे घर में तकलीफ रहेगी। वर्क प्लेस पर दूसरे लोग आपके व्यक्तित्व की तरफ यहाँ अट्रैक्ट होंगे और घर वाले जलन रखेंगे। किसी वरिष्ठ अधिकारी, मंत्री, बॉस, ऑफिसर का मार्गदर्शन आपके लिए मील का पत्थर साबित होगा। उच्च अधिकारियों से अपने मन की बात जरूर करेगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आज आप व्यस्त भी रहेंगे और मस्त भी रहेंगे। जब तक आप अपने काम में व्यस्त हो तब तक काम आसान होता है, लेकिन आलसी व्यक्ति के लिए कोई भी काम आसान नहीं होता है। आज गले का इंफेक्शन परेशान कर सकता है, ख्याल रखिएगा। बात करते हैं वृषभ राशि की।
पैसे से पैसा कमाना, कहाँ इन्वेस्टमेंट करना और पहले जो इन्वेस्टमेंट किया उसका क्या हुआ है, इस पर चिंतन और मंथन करना ज़रूरी है। नींद में बेचैनी, अज्ञात भय, घबराहट, बेचैनी, डर, चिंता आपको सताएगी। बिज़नेस में आप अपने काम को जल्दीबाजी के बजाय सहज तरीके से पूरा करें, सोच विचार करके पूरा करें। आपके खर्चे भी कम होंगे, कर्जे भी कम होंगे, आपके काम भी इससे बनते चले जाएँगे। बुध आदित्य योग बनने से इंटेलिजेंस अच्छा रहेगा, यात्रा अच्छी रहेगी और बिज़नेस विथ प्लेजर वाली यात्रा रहेगी। वर्क प्लेस पर थकान, बोरियत, फालतू की चीजों में टाइम वेस्ट करने का आज आप काम करें, इससे बचिए। कॉम्पिटिटर्स सक्रिय हो रहे हैं, थोड़ा अलर्ट हो जाएँ। अधिकारियों से उलझने और सरकारी महकमे के लोगों से उलझने की कोई कोशिश नहीं करें। किसी प्रतिभाशाली व्यक्ति का मार्गदर्शन प्राप्त होगा। यह समय परिवार को समर्पित करने का है। रिश्तों को मधुर बनाए रखने के लिए आपको विशेष प्रयास अब करने होंगे। स्टूडेंट अपनी कड़ी मेहनत से मिली हुई पहचान से आज असंतुष्ट होंगे। दो अक्षर का होता है लक, तीन अक्षर का होता है नसीब, साढ़े तीन अक्षर का होता है किस्मत, पर इन चारों के आगे एक और अक्षर है, वो है मेहनत, जिसकी वजह से बाकी सब छोटे हो जाते हैं। मिथुन राशि, आज आपको मन को शांत रखना चाहिए। अच्छे इनोवेटिव और क्रिएटिव आइडियाज आएँगे। बाथरूम में नहाते वक्त या गाड़ी चलाते वक्त गाड़ी रोकिए, शॉवर बंद करिए और आइडिया नोट करिए, क्योंकि एक आइडिया आपका दिन बना देगा। बिजनेस में आपके द्वारा किए गए काम, लिए गए निर्णय आपको अच्छे फल प्रदान करेंगे। अटके लटके और भटके सरकारी काम पूर्ण करने के लिए आज कमर कस के तैयार हो जाएँ। कारोबार को आगे बढ़ाने के लिए शानदार समय है, लेकिन आपको प्रचार प्रसार पर ध्यान न देना चाहिए और ना ही जबरदस्ती का झूठा आडंबर करना चाहिए। करियर से संबंधित बातों में थोड़ा ठहराव महसूस होगा। दूरगामी परिणाम को देखते हुए आज डिसीजन लीजिएगा। पारिवारिक सहयोग भी प्राप्त होगा। धारदार हथियार, नुकीली चीजें, आग और करंट से खतरा है, ध्यान रखिएगा। स्पिरिचुअलिटी, दान, पूजा पाठ, धर्म कर्म में आपकी रुचि रहेगी और एक जिम्मेदार व्यक्ति के तरीके से आज आप काम करेंगे। मेरे प्रिय साथियों, आर्थिक स्थिति को संभालने के लिए परिवार के साथ बैठकर बात करिए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, नए हो या पुराने, दोस्तों और सोशल मीडिया के द्वारा आज बहुत कुछ अच्छा सीखने और करने वाले हैं। कर्क राशि, आज कानूनी दाव पे थोड़ा सीख लीजिए। डॉक्यूमेंट कैसे भरना है, ईमेल कैसे करनी है, या फिर कोई टेक्नोलॉजी सीखनी है, कोई भी प्रकार का फॉर्म फिल करना है, किसी भी प्रकार के इंग्लिश या कोई भी और चीज़ है जो आपको नहीं आती, अक्सर आप लोगों पर मोहताज रहते हैं, उसे सीखने का आज प्रयास करिए। बिजनेस में ध्यान रखें कि गुस्सा करना परिस्थितियों को बिगाड़ सकता है, बनते कामों में अड़चन आ सकती है। वर्क प्लेस पर आपको किसी के साथ उलझने से हानि होगी। आपको यह सलाह दी जाती है कि व्यर्थ के विवाद से दूरी बना कर रखें। दौड़ धूप अधिक होगी, लेकिन धैर्य जरूर रखिए। करियर में अपने आप को काफी पीछे पाएँगे, जबकि इससे निराशा ही बढ़ेगी। बेटर है कि पॉजिटिविटी से दिन की शुरुआत करें, क्रोध पर नियंत्रण रखें। क्रोध से समस्या का समाधान नहीं होता है, शांत मन हर समस्या का समाधान ढूंढ सकता है। बुद्धि से समस्याएँ दूर होगी। घर की व्यवस्था को उचित बनाए रखने के लिए कठोर निर्णय नहीं लें। आज सॉफ्ट रहना जरूरी है।
सकारात्मकता बनाकर रखिए तो आज का दिन आपके लिए पॉजिटिव होगा। जीवन में कहीं ना कहीं बदलाव आज ज़रूर होंगे। दृष्टिकोण अपना पॉजिटिव रखिए। समाज, परिवार, गली मोहल्ले में आपकी छवि आपके एक गलत काम की वजह से बिगड़ सकती है, इससे बचना होगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अपने ही ऊपर ध्यान दें, कहीं किसी के साथ आज आपको उलझना नहीं है। आप शांत रहें और अपने ही काम पर ध्यान दोगे तो आज निश्चित मानिए दिन शानदार आप बना देंगे। सिंह राशि, आज आमदनी पर थोड़ा सा गौर करिएगा, कितनी है, पैसे से पैसा कैसे कमाएँ, जोड़ें कैसे, सेविंग कैसे हो और खर्च और कर्ज कैसे कम किया जा सके, इस पर विचार करिए। व्यवसायिक व्यवस्था में थोड़ा सुधार करिए और ज्यादातर काम समय पर पूरा करने के लिए चापलूस लोगों को अपने से दूर करिए और नकारात्मक लोग और एनवायरनमेंट को तुरंत अलग कर दीजिए। करियर निर्माण के क्षेत्र में आज उम्मीद की किरण आपको दिखाई देगी, जो भविष्य में लाभ प्रदान करेगी। सुनफा और बुधादित्य योग के बनने से परिवार की जिम्मेदारियों को आप अनदेखा मत करिएगा, वरना अपना ही नुकसान कर बैठोगे। आज कहीं से पैसा आकर आपको खुशी मिल जाएगी। घरेलू स्थिति में कोई नई संपत्ति खरीदने, नया कोई वेंचर क्रिएट करने के लिए, नए इनकम सोर्स डेवलप करने के बारे में आज परिवार और अपनों के साथ बातचीत कागजात पर साइन भी करवा सकती है, यानी धरातल पर उतर जाएगी। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, मन अकेला और उदास आपका रहेगा। अच्छे साथी और अच्छे दोस्तों के साथ बात करिए। शिक्षक और सड़क दोनों एक जैसे हैं, स्वयं जहाँ हैं वहीं रहते हैं, मगर दूसरों को उनकी मंजिल तक पहुंचा ही देते हैं। आत्मसम्मान और विश्वास में वृद्धि होगी। स्वास्थ्य के प्रति आप सचेत और जागरूक हो रहे हैं, जो कि आपके लिए अच्छा है, लेकिन ट्रैवल में लापरवाही नुकसान देगी, थोड़ा अलर्ट रहिए। बात करते हैं कन्या राशि की। वर्कोहॉलिज्म, काम करने का नशा आपके भीतर रहेगा। आज आप सुबह उठते ही अपने डे को डिजाइन करें और लगातार काम पर जुट जाएँ ताकि जल्दी आप अपना काम निपटा सकें और बाद में फैशन, पैशन, हॉबीज को आप टाइम दे सकें। वर्किंग एफिशिएंसी में सुधार करके सफल होंगे। समाज में मान और सम्मान बढ़ेगा और आपके मित्रों की संख्या भले कितनी बढ़ जाए, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि सही और सच्चा मित्र कौन है? ये सोशल मीडिया पर लाखों लोग आपको फॉलो कर सकते हैं, लाखों लोग जान सकते हैं, लेकिन जब आप हॉस्पिटल में भर्ती होते हैं तो आपके परिवार के लोग ही आसपास होते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा बहुत क्लोजेस्ट दोस्त आपके साथ होंगे, ध्यान रखिए। इसलिए सोच समझ के मित्र बनाएँ। घरेलू जो भी महिलाएँ हैं, अगर उनके पास कोई हुनर है, होता ही है, उसे प्रोफेशनली करने के लिए आज अपने परिवार के सदस्यों के साथ बात करिए और जिम्मेदारी पूर्वक आप प्रोफेशनली आगे बढ़ सकते हैं। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अपने घर परिवार की चिंताओं के चिंता और परेशानियों के कारण उनका पढ़ाई और खेल में बात नहीं बनेगी। कहीं दूर जाकर भी काम करिए, लेकिन काम जरूर करिए। निडरता दिखाइए। चुनौतियाँ सबक है जिंदगी का, इनसे मजबूर नहीं मजबूत बनो। लेकिन सेहत के मामले में आज थोड़ा तनाव आपको परेशान कर सकता है, ध्यान रखिए। आप बैंकिंग, फाइनेंस, इंश्योरेंस और शेयर बाजार में अच्छा काम कर सकते हैं, अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। टारगेट अपने सामने रखिए और बिजनेस पर्सन को चाहिए कि वो आफ्टर सेल सर्विस को बेटर करे और पेंडिंग काम को निपटाने की कोशिश करे। प्रिय साथियों, आइए अब छह राशि के बाद विशेष श्राद्ध पक्ष स्पेशल बात करते हैं कि धन प्राप्त हो और प्राप्त धन रुक जाए और कहीं ना जाए, सेविंग बेहतर हो जाए, इसके लिए आज आपको अपने घर के किसी भी मृत व्यक्ति को याद करते हुए, यानी पितरों को याद करते हुए, आज अपने कामों में कोई भी रुकावट आपको महसूस हो रही है तो आप अपने पितरों की कृपा प्राप्ति करने के लिए सपने में पितृ यानी पूर्वज अगर आपको दिखाई देते हैं और वो खुश दिखाई देते हैं तो आप समझ लीजिए कि आपका श्राद्ध अब सफल हो रहा है, वो प्रसन्न हो रहे हैं। अमावस्या या आज नवमी के दिन आपको आसपास के लोगों के अंदर ये देखना है कि कौन जरूरतमंद है, उसको वो चीज देनी है जो आपके पितरों और पूर्वजों को सबसे ज्यादा पसंद थी। कोई कपड़े पसंद होता है, किसी को घड़ी पसंद होती है, जो भी चीज़ आप दे सकते हैं, आपको लगता है कि ये आपकी जो हैसियत में है तो आपको देना चाहिए। इससे आपको विशेष लाभ भी मिलेगा और हो सकता है कि अगर आपके बनते काम बिगड़ रहे थे और श्राद्ध करने के बाद बन रहे तो पितरों की कृपा प्राप्त होगी, ये एक इशारा है। इसलिए सच्ची श्रद्धा के साथ इस काम को पूर्ण करिए। बात करते हैं तुला राशि की। समाज, परिवार, गली मोहल्ले, सोसाइटी और सोशल मीडिया पर कुछ स्पेशल करने का मौका आपको जरूर मिलेगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आज प्रैक्टिस और अपनी पढ़ाई के दौरान थोड़ा सा तकलीफ आप महसूस करेंगे। माँ बाप के चरणों में ध्यान दीजिए, सब ठीक हो जाएगा। वर्क प्लेस में यदि आप अपने प्रमोशन, सैलरी बढ़ाने, जॉब में परिवर्तन या जॉब ही परिवर्तन करने के बारे में सोच रहे हैं तो आज आपको और इंतजार करना पड़ेगा। इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रॉनिक घर के साथ सजावट के लिए आज जेब ढीली होने वाली है। व्यापारियों को मुनाफा मिले इसके लिए आज कुछ अच्छी खरीदारी हो सकती है। वाशी योग के बनने से वर्तमान समय में उपलब्धियों वाला दिन रहेगा। नई जिम्मेदारी आपके कंधों पर आएगी और इस समय अपनी पूरी मेहनत, ताकत और ऊर्जा के साथ अपने काम की शुरुआत करिए और उसे पूर्ण करके ही दम लीजिए। अपने रूटीन में छोटा बड़ा, छोटा बदलाव करके बड़ा बदलाव आप आने वाले टाइम में देखेंगे। वर्क प्लेस पर आ रही समस्याओं को सुलझाने में उच्च अधिकारी, मंत्री, बॉस, ऑफिसर या परिवार के बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद, सहयोग आपके काम आएगा। अपने आसपास के काम करने वाले लोगों के साथ सौहार्दपूर्ण वातावरण बनाइए। कोई जलन रखता है तो उसे भी अपना बनाइए। गाड़ी और मकान या कोई स्थायी संपत्ति खरीदने का मौका आपको मिलेगा, आप उस पर निर्णय ले सकते हैं। बहुत दिनों से आपने पड़ोसियों के साथ या अपनों के साथ समय नहीं बिताया तो आज उनका हालचाल आप पूछिए, हँसी मजाक में माहौल अच्छा बनेगा। बच्चों के साथ बैठिए और उन मुद्दों पर बात करिए जो उनके संस्कार और भविष्य के काम के हो सकते हैं। आपको बहुत अच्छा फील होगा। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। आज अपने ददियाल, दादा दादी, परिवार के उन सदस्यों से बात करने बात करिए जो पैटर्नल से जुड़े हुए हैं। फुटकर व्यापारियों को लघु और कुटीर उद्योग जो घर से काम कर रहे हैं उनको अपेक्षा से ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी और उम्मीद से ज्यादा उनको लाभ भी मिलेगा। आप थकान और कमजोरी महसूस करेंगे। इसके लिए अच्छी नींद लेना ज़रूरी है। नकारात्मक बोलने से बचिए। आपकी नकारात्मक वाणी रिश्ते खराब कर सकती है। ऑफ़िस में ज़िम्मेदारी निभाते हुए, इससे परेशान हुए बगैर हर काम को खुश रहकर करोगे तो आज देखिएगा आपको लोगों का सहयोग भी प्राप्त होगा। समय पर काम पूरा करने की बजाय समय से पहले काम पूरा करने के बारे में सोचिए, मन को केंद्रित करिए, यह हो सकता है। जिस समय जिस काम के लिए वादा करो, ठीक उसी समय उसे निभाने की कोशिश करो, लोगों के बीच आपका विश्वास बढ़ जाएगा। सामाजिक संबंधों को और मज़बूत करने की आवश्यकता है। इसमें देरी करने से बचिए। दान पुण्य, किसी की मदद करने का मौका मिले तो तुरंत करिए, इससे आपका चरित्र में निखार आएगा। संयुक्त परिवार है तो मर्यादा का पालन करें, एक दूसरे को स्पेस ज़रूर दीजिए। गड़े मुर्दे उखाड़ने की कोशिश न करें, इसी में फ़ायदा है। स्टूडेंट के लिए आज शिक्षा पर ध्यान देना ही सबसे बेहतर होगा। धनुराशि, शादीशुदा है तो लाइफ पार्टनर, वरना लव पार्टनर, वो भी नहीं है तो दोस्तों के साथ मनभेद और मतभेद को दूर करिए, मोटिवेशन पैदा करिए, देखिएगा बॉन्डिंग शानदार हो जाएगी। वर्क प्लेस पर किसी से बातचीत करते समय अपनी वाणी का सही और सदुपयोग करिए। ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा होए, औरन को शीतल करे, आप शीतल होए। जल्दीबाजी से बचना है। बिज़नेस में ग्रह स्थिति काफ़ी संतोषजनक रहेगी। इस समय आप अपनी स्किल क्वालिटी एबिलिटी को और निखारने की कोशिश करिए, रूटीन शानदार बच जाएगा और वर्किंग एफिशिएंसी भी आपकी शानदार हो जाएगी। सुनफा और बुधादित्य योग के बनने से कानूनी अड़चन दूर होगी और फाइनेंस की अड़चन भी थोड़ी दूर हो सकती है। धन लाभ के नए अवसर मिलेंगे। दिन आपके लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ बिताने के लिए बहुत शानदार है। आज कुछ अच्छी खरीदारी हो सकती है और घर और बाहर प्रसन्नता रहेगी। कहीं ट्रैवल करने मन करेगा तो आज टिकटिंग और होटल बुकिंग हो सकती है। पारिवारिक सहयोग भी मिलेगा और प्रमाद यानी आमोद प्रमोद अच्छा रहेगा। युवाओं को आज सामाजिक कार्यों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना चाहिए। कहीं कोई आयोजन है उसमें सक्रिय भागीदारी निभाइए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अपने करियर के निर्माण में एक विशेष व्यक्ति की सलाह आपके बहुत काम आएगी। makar rashi की बात करते हैं। खर्च और कर्ज में कैसे कमी आए इसके लिए विचार करिए और आमदनी को बढ़ाने के बारे में तुरंत निर्णय लीजिए। बिज़नेस में दूर दृष्टि रखते हुए निर्णय लेने की आवश्यकता है। व्यवसायिक यात्रा आज सफल रहेगी। किसी बड़ी समस्या का हल बड़े बुज़ुर्गों की किसी बात से निकलेगा। पैसे से पैसे कमाने के अवसर आपको ज़रूर मिलेंगे और वर्क प्लेस पर अधिकारियों का सहयोग मिलेगा। बेरोजगारी दूर करने के प्रयास आज सफल होंगे। जॉब के लिए अप्लाई करिए। एक दूसरे की बातों को और विचारों को समझने में वक्त लग सकता है, लेकिन बतंगड़ बनाने में वक्त नहीं लगता है, उससे बचना है। आपके जो आसपास के लोग काम कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं आपस में ही कंपटीशन रखते हैं। सब लोग मिलकर काम करिए, अपनी अपनी क्षमता के अनुसार काम करिए, एक दूसरे को मोटिवेट करिए, दिल का बोझ हल्का हो जाएगा। परिवार के किसी व्यापार से अगर आप जुड़े हुए हैं और पारिवारिक कोई सदस्य आपके व्यापार में पार्टनर है या काम कर रहा है, तो आज व्यापार और पार्टनरशिप या उससे रिश्ते में कोई तलखी आ सकती है, ध्यान रखिए।
पार्टनर और परिवार के साथ जुड़े रहने की कोशिश जारी रखें, चाहे छोटा या बड़ा कोई त्याग करना पड़े। बुज़ुर्गों की और बच्चों की सेहत में आज थोड़ी तकलीफ़ आ सकती है, अलर्ट रहिए। दिन आप पर पारिवारिक ज़िम्मेदारी डालने वाला है, इसलिए शांत रहते हुए अपने काम को पूरा करिए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, दोस्तों में कोई झड़प हो सकती है, सोशल मीडिया पर कुछ गलत हो सकता है, आपस में ही कोई तकलीफ़ आ सकती है, ध्यान रखना पड़ेगा। बात करते हैं कुंभ राशि की। मेरे प्रिय साथियों, कुंभ राशि वाले लोगों के लिए आज संतान सुख और संतान से सुख, और संतान को चाहिए कि माँ पिताजी से दिल खोलकर बात करें। व्यवसाय में कर्मचारी का सकारात्मक रवैया वर्क प्लेस की व्यवस्था को बेहतर बना सकता है। आपकी उपस्थिति वहाँ होनी चाहिए जहाँ आपकी ज़रूरत है। आपकी ज़रूरत खत्म, आप वहाँ से निकल जाइए। आज ऑफ़िस में अपने प्रोजेक्ट पर ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर आप अपने बॉस के लिए, किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए कोई प्रेजेंटेशन तैयार कर रहे हैं तो आज आपको कॉन्फिडेंस शानदार मिलेगा। किसी पुराने मित्र से मुलाकात होगी तथा पुरानी खुशनुमा यादें भी तरोताजा होगी। घर का वातावरण भी मंगलमय बना रहेगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स सक्सेस पाने के लिए लगातार प्रयास करिए। जल्दीबाजी में ट्रैवल, बातचीत करना, निर्णय लेना हानि देगा। असंतुलित खान पान और नींद कमज़ोर तकलीफ़ दे सकती है। परिवार को समय दीजिए और महिलाओं को सम्मान दीजिए, और वो प्रोफेशनली कुछ करना चाहती है तो पुरुषों को चाहिए कि उनको सपोर्ट करें। मेरे प्रिय साथियों, आज यात्रा में थोड़ी दुर्घटना या किसी चीज़ के गुम या खो जाने की सुगबुगाहट आ रही है, थोड़ा ध्यान रखिएगा। बात करते हैं मीन राशि की। ज़मीन और जायदाद के खरीद फरोख्त, रेनोवेशन या डॉक्यूमेंटेशन पर आज बात आगे बढ़ेगी। बिज़नेस मीटिंग में दूसरों को नीचा दिखाने, किसी व्यक्ति के व्यक्तिगत जीवन पर टिक्का टिप्पणी करने से बचना चाहिए, वरना आपकी इमेज खराब हो जाएगी। लेट लतीफी, ओवर कॉन्फिडेंस और आलस्य के कारण हाथ आए हुए ऑर्डर टेंडर निकल सकते हैं। ध्यान रखें, आपकी योजनाएँ समय पर पूरी हो, यह नहीं समय से पहले पूरी हो, इस पर ध्यान दीजिए। अपने काम के राज को किसी से शेयर न करें। नौकरी करने या नौकरी में बदलाव करने या नौकरी में परिवर्तन करने के लिए अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो आज फॉर्म भरते समय, अप्लाई करते समय लापरवाही न रखें। डॉक्यूमेंट, डेटा ये सब संभाल कर रखिए, फाइलों को सेल सेव करके रखिए। मेरे प्रिय साथियों, आज संतान की सेहत पर विशेष ध्यान दीजिए और उनके संस्कार पर भी ध्यान दीजिए। आपके लिए भावनात्मक और शारीरिक तंदुरुस्ती वाला समय है। निराशावादी लोग, एनवायरमेंट और विचारों से तुरंत दूरी बना लीजिए। घर के बड़े बुज़ुर्गों की आज तबीयत खराब होने वाली है या कुछ ऐसा हो, आप उनके पैर दबाइए, साथ में बैठकर बात करिए, उनको वैसे अच्छा लगेगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, मन को शांत रखिए, आपका दिन शानदार हो जाएगा। मेरे प्रिय साथियों, आइए अब कार्यक्रम के अंत में बात करते हैं आज के एस्ट्रो ज्ञान की। अगर आपकी राशि कन्या, तुला, धनु, मकर, कुंभ है तो आपके लिए शुभ दिन है। मेष, वृषभ, मिथुन, सिंह राशि वाले लोगों के लिए सामान्य है, परंतु कर्क, वृश्चिक, मीन राशि वाले लोगों को थोड़ा संभल कर दिन गुजारने की सलाह दी जाती है। आज आप ओम नमः शिवाय नौ मिनट तक जाप करिए। शिवलिंग पर जल और ग्यारह बिल्व पत्र अर्पित कर दीजिए, मानसिक शांति मिलेगी।
और पूर्वजों का आशीर्वाद मिलेगा। साथ में राशि पर आए हुए संकट के बादल भी हट जाएंगे। मेरे प्रिय साथियों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। आप मुझसे पर्सनली मिल भी सकते हैं, टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।
इस दीपावली लक्ष्मी दौड़ी चली आएगी आपके द्वार, अपने आंचल में भरकर खुशियां अपार, सौभाग्यदायक महालक्ष्मी साधना द्वारा। धन त्रयोदशी से भैया दूज यानी 23 अक्टूबर से 26 अक्टूबर तक हमारे साथ मनाएं महालक्ष्मी महोत्सव। इन साधनाओं में आप पाएंगे 27 मंत्र सिद्ध लक्ष्मी प्रिय पूजन सामग्री। तो देर किस बात की, करिए पूजा और उठाए लाभ, क्योंकि दीपावली का त्योहार अपने साथ लेकर आया है खुशियों की सौगात। आपके जीवन में कर देगा धन और वैभव की बरसात। महालक्ष्मी पूजन पैकेट प्राप्त करने के लिए संपर्क करें।